अस्सलाम वालेकुम my YouTube family, welcome back to my channel, welcome back to another vlog, another beautiful day. कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सब खैरियत से होंगे। तो सुबह सुबह ना आँखों को बड़ा ही प्यारा लगता है अगर आप ग्रीनरी को देखें, जैसे आँखों को ठंडक मिलती है ना, तो वैसे ही आँखों को ठंडक मिलती है। सुबह सुबह का टाइम है ये, बच्चे स्कूल जा चुके हैं, उनके बाबा ऑफिस जा चुके हैं और रात को मैं लाई थी ग्रोसरी, तो मुझे जहन में नहीं रहा और रात को मुझे याद आया अचानक से कि मैं जैसे ही हम आए थकावट से इतनी ज़्यादा थक चुके थे, तो मैंने आते ही ऐसे रख दी, जो फ्रीज़र वाले आइटम्स थे वो मैंने निकाल दिए बस। और फिर मुझे जहन में आया कि मैं रात को वेजिटेबल्स लाई थी, तो ज़्यादा नहीं थी, बस ये कुछ धनिया वगैरह थी और जो है शिमला मिर्च और गोभी शायद। तो फिर मैंने कहा सबसे पहला काम यही करूँगी कि शुक्र है मौसम अच्छा है तो वो ख़राब नहीं होती हैं, तो सबसे पहले मैंने वो निकाली। उसके बाद जी कप निकाले, क्योंकि अब मैं ग्रोसरी सारी खोलूँगी अपनी, चेक करूँगी उसे। अब जैसा कि ये कप्स हैं, अगर मैं आकर इसको ऐसे ही रख देती तो ऑब्वियस बात है मुझे पता ही ना चलता, बट अगर मैंने चेक किया, वहाँ पर भी हालांकि किया था, नज़र नहीं आ रहा था, तो यहाँ पर आई ना तो ऊपर से तो हल्के से ये क्रैक थे, तो इनको हम करेंगे साइड पर। मुझे कप की अशद ज़रूरत थी, मेरे पास बिल्कुल भी कप्स नहीं थे, तो जैसे मिले मैंने कहा चलें गुजारा ही है अभी, तो मैंने दो कप ले लिए, इसमें से एक तो चला जाएगा, I think कि उनके पास दूसरा था ही नहीं। तो खैर हम चेक करेंगे, बिल लेकर जाएंगे। शुक्र है इन स्टोर्स पर ना वापस कर देते हैं चीज़ और कोई बहाने वगैरह नहीं करते, आराम से आप जाएं, बिल दिखाएं और उनको बताएं कि ये मसला है, तो वो आपको वापस कर देते हैं।
ਕੁਝ ਕਹਿਣਾ ਇਤਨਾ ਹਾਈ ਰਾਤ
और ग्रोसरी में ना मैं हर महीने, क्योंकि इकट्ठी आपको पता है महंगाई इतनी ज़्यादा है, इकट्ठी इंसान चीज़ नहीं ले सकता, तो ये जो मसाला जार्स हैं ना, ये हर महीने दो या तीन जैसे मुझसे होते हैं ना मैनेज, मैं करके ना लाजमी ले आती हूँ। ये है 149 का साइज़, इसका थोड़ा सा बड़ा है, ये सबसे छोटा है I think 115 का है और उससे बड़ा साइज़। ऐसा है कि आपके पास हर महीने आहिस्ता आहिस्ता से ना चीज़ इकट्ठी हो जाती है। अगर हम जाएं और 10 से बारह बारह इकट्ठे लेकर आएँ तो वो ऑब्वियस बात है वो बहुत ज़्यादा कॉस्ट है। उसके साथ फिर हमने ग्रोसरी भी करनी होती है और चीज़ें भी, जैसे अब मैंने कप ले लिए तो अगली दफ़ा मैं सोचूँ जैसे मेरे जार्स ख़त्म होंगे तो मैं फिर जो है ना ट्रे वगैरह ले लूँगी, मतलब इस तरह एक एक करके चीज़ मैं हर महीने ले लेती हूँ। तो चलें जी अब निकालते हैं अपनी ग्रोसरी। ग्रोसरी निकालने का मकसद, चेक करने का मकसद यह है कि डे फर्स्ट से मेरे जो हस्बैंड है ना वो घर आते थे और पूरी ग्रोसरी निकाल कर हमारे साथ टैली करते थे, बिल को उठाकर। टैली करने का फ़ायदा ये है कि एक तो आपको पता चल जाता है कि बिल और ग्रोसरी सेम सेम है। और काफ़ी दफ़ा हमारे साथ ऐसा हुआ कि हमारे पास बिल में जो चीज़ें ऐड होती थी ना, चाहे वो फिफ्टी रुपीज़ की क्यों ना हो, ठीक है, वो हमारे ग्रोसरी में नहीं होती थी। तो देखें अगलों नेक्स्ट अगर हम जाकर उनको वापस करवाएं तो हमारा तो पेट्रोल ही इतना लग जाता है। मगर अगर हम ये चीज़ सोचें तो फिर तो हम लोग इस चीज़ को इग्नोर कर सकते हैं कि पचास रुपए की खातिर हम पाँच सौ का पेट्रोल जलाएं और फिर जाकर उनको पचास रुपए का जो है वो हम क्लेम करें। मगर ऐसा नहीं होता। हम लोग स्टार्ट स्टार्ट में भी जाते थे तो उनको रियलाइज़ कराना है। देखें, हम पचास रुपए की बात नहीं है, उनके पास लाखों का बिल बनता है डेली, लाखों कस्टमर्स आते हैं, तो अगर सब में से वो फिफ्टी फिफ्टी भी ऐड करते जाएं तो उनके दिन के कितने ज़्यादा ऐसे ही पैसे बन जाते हैं। तो उनको रियलाइज़ कराना है कि वो ऐसा करते हैं। तो दो तीन दफ़ा हमारे साथ ऐसा हुआ, हमने इवन ट्वेंटी रुपीज़ या फोर्टी रुपीज़ की खातिर भी हम उनके पास गए, हमने उनको क्लेम किया, हमने वो कैमरे से मतलब फिर चेक करते हैं और वाकई उन्होंने हमें पैसे वापस किए। और अब काफ़ी अर्सा हो गया है हमारे पास ये शिकायत नहीं आ रही हमें। अभी भी मैं चेक कर रही थी कि मैंने जो है ना दो ली थी कॉफ़ीज़, उसमें से एक थी, एक मैं अच्छी तरह से चेक करूँगी, इसमें से एक निकली है और एक नहीं निकली। तो दूसरा मकसद ये है कि मैं चेक करती हूँ, एक तो टैली करती हूँ बिल, दूसरा फिर संभाल भी बंदा लेता है ऐसे, तो फिर इतने इतने दिन ऐसे ही शॉपर्स रखे रहते हैं और फिर जब टाइम ही नहीं मिलता तो संभालने का। तो खैर दूसरा ये है कि अब हमने इसराइली प्रोडक्ट से ऑब्वियस बात है बायकॉट किया है और इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगले कुछ मंथ्स में मैं फुली बायकॉट कर दूंगी, क्योंकि हम हंड्रेड परसेंट बायकॉट नहीं कर सकते। अब ये गाला लू है, I think ये भी इसराइली है, कनौर भी इसराइली है। मेरी सास हैं वो बिल्कुल गाला के अलावा कोई खाती नहीं है बिस्किट। तो ये छोटी छोटी इंशाल्लाह इंशाल्लाह अगर हम कोशिश करेंगे तो हम अपने टेस्ट भी ख़त्म कर देंगे बायकॉट की खातिर। अब सर्फ है और चेंज कर लिया है हम, घी हमारे पास ऑप्शंस हैं, हमारे पास पत्ती के ऑप्शंस हैं कि हम चेंज कर लें, हमारे पास टूथपेस्ट वगैरह मतलब ऑप्शंस हैं, बट कोई चीज़ें ऐसी हैं कुछ कुछ जिनमें आपके पास ऑप्शंस नहीं हैं। तो खैर केचप वगैरह भी हम लोगों ने शंगरीला का कर लिया है और ये चीज़ें भी जितना हमारे बस में है हमने कर लिया है, बट कोई ना कोई चीज़ हमारे पास ऐसी आ जाती है जो कि इसराइली प्रोडक्ट्स हैं। तो मेरे बच्चे भी बहुत ज़्यादा इस बात पे वो करते हैं, ज़ाहिर है स्कूल्स में ये बात उनको बताई जाती है, अच्छी बात है, उनको अवेयरनेस होनी चाहिए इस बात की कि क्या चीज़ हम लोगों के मुस्लिम्स के लिए जो है कौन हमारा दुश्मन है और कौन हम लोगों का जो है फ्रेंड है। तो खैर इंशाल्लाह इसमें I think गाला है, उधर वो लेज़ पड़े हुए हैं शायद वो हैं इसराइली, और इसराइली प्रोडक्ट्स को मैंने साइड पे किया है, इनमें से I think अब और कुछ नहीं है। और ये जो है ये जो है सारे नोविटा नहीं है इसराइली I think, और बस नोविटा ही नहीं है, बाकी I think सारे ही इसराइली हैं। इंशाल्लाह इंशाल्लाह नेक्स्ट टाइम ग्रोसरी में आपको दिखाऊंगी मैं ये भी। अच्छा, हालांकि हम नेस्कैफ़े क्लासिक यूज़ करते हैं, मेरे बच्चों को हम लोगों को बहुत वही अच्छी लगती है, उसके अलावा हमें कभी कोई नहीं अच्छी लगी गोल्ड में जो होती है नेस्कैफ़े में। बट इस दफ़ा मैंने कहा चलें चेंज करके देखते हैं, ऑब्वियस बात है हम ट्राई करेंगे तो हमारा टेस्ट डेवलप होगा। तो ये मैं आपको ज़रूर इसका रिव्यू दूंगी कि ये कैसी है। तो इसलिए मैंने दो ली थी, ये एक एस्प्रेसो और दूसरी कैरमल में, तो हमने दो ली थी। अब ये देखें पूरी ग्रोसरी मैंने खोल ली है, इसमें जो है ना दूसरी नहीं है, बट ये हम देखते हैं कि उन्होंने हमारे बिल में भी ऐड की है या स्किप ही कर दी है।
तो बिल में तो थी शायद, मैंने चेक किया था। अब ये भी हमें जाना पड़ेगा और उनको क्लेम करना पड़ेगा, बट पहले मैं गाड़ी में देखूंगी, मैं भी रखते हुए गाड़ी में जो है गिर गई हो या किसी ने निकाल ली हो। मैं पहले पूरी तरह कंफर्म करूंगी, उसके बाद जाकर उनको क्लेम करूंगी और फिर हम उनकी जगह, उसकी जगह या वही ले लेंगे या फिर वो पैसे भी वापस कर देते हैं। तो ये देखें यहाँ पर दो हैं, ये क्लब कैरमल कॉफ़ी है और दूसरी जो है एस्प्रेसो है। अब एस्प्रेसो तो हमारे पास है बट कैरमल नहीं है।
सबीना बेटा यो सभी कॉफ़ी दा क्या नहीं।
तो ये देखें सेकंड पे एस्प्रेसो है।
इन्हें ना जावा उन्हें।
तो खैर जी, अब हम ग्रोसरी को करेंगे ऑर्गेनाइज़ और इनको, इसको रखेंगे ताकि हमारा जो है ना काम ख़त्म हो जाए। लेकर आना मुश्किल नहीं होता, बट जो रखना है ना बड़ा ही मुश्किल काम है। और यहाँ जी जब से मैंने ग्रोसरी को इन बॉक्सेस में ऑर्गेनाइज़ करना स्टार्ट किया ना, आप यकीन करें मेरी ज़िंदगी आसान हो गई है, बिखरती नहीं है इधर उधर। मेरे पास मैं बास्केट्स लूँगी इंशाल्लाह, नेक्स्ट जो मैं लूँगी ना अपने एक्स्ट्रा आइटम्स में मैं बास्केट्स लूँगी ग्रोसरी को ऑर्गेनाइज़ करने के लिए। तो ये है कि बिखरती नहीं है, आपको पता होता है कौन सी चीज़ कहाँ पड़ी हुई है। तो ये मेरे पास शू बॉक्सेस थे, बिल्कुल साफ़ सुथरे थे, तो मैं इसी में ही रख देती हूँ और बड़ी आसानी होती है उठाने में, रखने में, करने में। तो और ये मैं ग्रोसरी भी अपने रूम में रखती हूँ, एक कबर्ड मैंने पूरी बनाई हुई है, क्योंकि जब से मैंने अपने रूम में स्टार्ट किया ना, यकीन करें मेरी ग्रोसरी बच जाती है। ख़ास तौर पे पत्ती, चीनी, ये चीज़ें जो है ना हमारे घर में मेड्स आती हैं, हमें ख़ुद इस बात का एहतियात करना चाहिए। देखें आजकल की महंगाई के दौर में हम एक जो है साबुन भी अफोर्ड नहीं कर सकते कि कोई हमारा साबुन भी एक्स्ट्रा लेकर चला जाए, और हमें ख़ुद एहतियात करनी है। ये आपकी जो है ना आप लोगों का तरीका सलीका होता है, अदरवाइज़ बहुत आसान होता है जाकर आप ये सारी जाकर किचन में रखते हैं और कोई पता ना हो। तो खैर मैं अपने हाथों से ही उठा कर देती हूँ अपनी मेड को, अपनी जो आती है मेरी मेड कपड़ों वाली अलग है वो आती है, तो हर चीज़ उसको पता होता है कि बाजी ने अपने हाथों से दी है और बाजी को पता है। तो खैर यहाँ से आपको ऑब्वियस बात है, आपको चेक इन रखना होता है, मुश्किल होता है, आपको टाइम देना पड़ता है, बट कोई बात नहीं, ये भी आपकी एक जो है ना अच्छी चीज़ है अगर आप इसको। अभी हम ये कर ही रहे थे कि मेरे हस्बैंड ने मुझे बुलाया कि आ जाएं जल्दी से, कहते हैं ना एक ही दिन में फिर सारे काम ही इकट्ठे हो जाते हैं। तो वो गए थे जी मंडी, मंडी से वापस आए। अभी हम ग्रोसरी जो हमारी कुछ रह ही गई थी, तो मंडी से उन्होंने कहा कि चलें अब ये देकर चले गए और अब आप संभालें इसको। तो खैर आज का दिन तो मुझे लगता है ऐसे ही गुजर जाएगा। अंडे भी आ गए थे और गाजरें भी आ गई थी, ये तो मेरी मेड ने कुछ कुछ रख दी। ये देखें लेमन, क्योंकि मैं घर नहीं थी तो मैंने जो है ना लेमन थे मेरे बास्केट में जो ख़राब हुए हुए थे उनको मैंने निकाला पूरा दिन आज, और किचन को थोड़ा ऑर्गेनाइज़ किया। मतलब जब आप घर नहीं होते ना तो जब आपके हाथ की जो चीज़ नहीं होती ना तो आपको बड़ी ही अजीब फील होता है जब तक आप अपने हाथों से हर चीज़ को रखें ना। तो ये है जी मेरे फ्रीज़र वाले आइटम्स जो कि रात को मैं ग्रोसरी के साथ लाई हूँ। अच्छा, ओपा के कॉर्न्स बहुत अच्छे हैं। अच्छा, पहले मैं लेती थी मनुसलवा, केनन्स, मेन्यू, ये सब लेती थी, बट जब से मैंने डॉन लेना स्टार्ट किया ना, हॉट शॉट्स ख़ास तौर पे, चपली कबाब, बर्गर पैटीज़, इसके बहुत फ्रेश और बहुत अच्छे होते हैं। हाँ, और जो मनुसलवा है ना, उसके इस दफ़ा मैंने कबाब लिए हैं और इस दफ़ा जो वो होते हैं ना इसके सॉसेजेस, वो कैनन से भी अच्छे होते हैं मनुसलवा के, बट उसमें आप चीज़ ना लें, आप बारबेक्यू सॉसेजेस लें तो बहुत अच्छे हैं। चीज़ भी इस बार मैंने थोड़ी बड़ी ली है और प्लेन पराठा मैं हमेशा मेन्यू का लेती हूँ या फिर हमारा चीज़अप का पराठा होता है तो वो भी बहुत अच्छा होता है, बट उसने इसकी तारीफ़ की है पराठे की कि मैम आप लेकर जाएं मनुसलवा का, बहुत अच्छा है। तो ये मैं ट्राई करूँगी और फिर मैं आपको बताऊँगी कि ये कैसा है। ये हो गए जी तमाम फ्रीज़र आइटम्स। ये तो ख़ास तौर पे बच्चों के लिए जो है ना बस लंच के लिए यूज़ हो जाते हैं। तो आज के आज मैंने जैसे ही सब्ज़ी वगैरह आती है ना तो मैं उसी दिन ही मटर वगैरह छील के और धनिया वगैरह साफ़ करके ना रखवा देती हूँ, क्योंकि फ्रिज छोटा है मेरा अभी, उसमें बहुत ज़्यादा एक्स्ट्रा जगह नहीं होती और चीज़ ख़राब नहीं होती। फिर मटर को मैं एक बॉयल देकर ना मटर भी फ्रीज़ कर देती हूँ, क्योंकि मंडी से जब सब्ज़ी आती है ना तो इकट्ठी आ जाती है। तो खैर जब उसको आप ठीक मतलब करके साफ़ सुथरा करके रखेंगे तो आपकी एक तो जगह की कम कम यूज़ होगी फ्रिज में और दूसरा वो ख़राब नहीं होंगी। तो ऐसा है कि अब फिर मैंने सालन भी बनाना था, खाना भी बनाना था, टाइम हो रहा था, तो मैंने देसी मुर्गी चढ़ा दी। और ये जो चम्मच मैं अभी लेकर आई हूँ ना, इसको मैंने यहाँ यूज़ किया है, क्योंकि चखने के लिए ज़ाहिर बात है आपको नमक मिर्च चखनी होती है। तो ये सिलिकॉन का मुझे बहुत अच्छा लगा था तो मैंने ये भी ले लिया। तो यहाँ पर जी मेरी देसी मुर्गी तैयार हो गई। और जब धनिया होती है ना वो भी ताज़ी ताज़ी, तो मैं कहती हूँ क्या खुशबू होती है। और जब शक्ल अच्छी होना आपकी किसी भी सालन की, किसी भी चीज़ की, तो आपको ख़ुद ब खुद वो चीज़ अच्छी लगती है, उसका जायका भी अच्छा हो जाता है, उसकी खुशबू भी। और धनिया की तो माशाल्लाह ताज़ी हर चीज़ की तो क्या ही बात है। तो ये ज़ाहिर बात है ये शोरबे शोरबे वाला बनता है। मेरे बच्चे जो है ना वो शोरबा खाते हैं और वो जो है चिकन कम लेते हैं, तो इसलिए हमारे घर में ना मेरी सास हैं वो भी और मेरे बच्चे भी, तो मैं कोशिश करती हूँ कि पतली पतली वाली जो सालन होते हैं ना वो बनाऊँ। ख़ास तौर पे देसी मुर्गी का तो वैसे भी पतला ही बनता है। और जी जैसे कि मैंने आपको ग्रॉसरी दिखाई, सब्ज़ी दिखाई, फ्रूट्स दिखाई, उसके साथ ही चिकन भी आज ही आया था। और चिकन हमने, मैंने यहाँ पर दाल चढ़ा दी थी और मैंने चिकन खाना बनाने स्टार्ट कर दिए थे जी शामी। और जो बोनलेस चिकन था इसके मैं चंक्स बना के रख दूँगी, जो कि बहुत यूज़ होते हैं बच्चों के लंच में। पिज़्ज़ा बनाना हो कभी भी टिक्का चंक्स बना के रखते हैं आप और मज़े करें फिर हर चीज़, क्योंकि देर लगती है चंक्स में।
The next day.
तो जी ये है नेक्स्ट डे। रात को हमारी शामी भी बन गई थी, shami kabab मैंने ट्रा दिए थे। अब सुबह सुबह का टाइम है और सबसे पहले हमने बनानी है शामी टिक्कियाँ, ताकि जो गेस्ट वगैरह आते हैं ना, सर्दियों में बड़ा ही मसला होता है कि हम क्या उनको दें। ऑब्वियस बात है, चाय के साथ कोई ना कोई चीज़ देनी पड़ती है, जैसे कि बॉटल भी आप नहीं दे सकते और भी कोई चीज़ इस तरह की नहीं दे सकते। तो शामी टिक्की जब बनी हो ना तो फिर बहुत ही shami kabab अच्छे लगते हैं मेहमानों को देने के लिए। घर में कभी बर्गर वगैरह बनाने के लिए अंडे शामी वाला बर्गर मेरे बच्चे बहुत शौक़ से खाते हैं। यहाँ पर जी हम बनाएंगे shami kabab, ये भी मैं बना के रख दूँगी। और जी कल आएगा हमारा, मेरे हस्बैंड लेकर आएंगे, उन्होंने शुक्र है आज कीमा नहीं आया, वो भी आज ही आना था। तो खैर ये मैं shami kabab के लिए शॉपर काटूंगी और ये बना कर रख दूँगी और फिर बहुत फ़ायदा हो जाएगा और इतने दिन हमारे shami kabab जो है ना चल जाएंगे। उसके अलावा मैं सोच रही थी रमज़ान शरीफ आ रहा है तो उसके लिए भी थोड़ी तैयारी स्टार्ट कर दें। अभी नेक्स्ट मंथ हमारे गेस्ट्स आ रहे हैं, मतलब मेरे आ, जो देवर हैं ना वो बाहर रहते हैं तो वो आ रहे हैं, तो उनकी थोड़ी बहुत तैयारियां करनी हैं। तो इंशाल्लाह इंशाल्लाह आपको साथ साथ दिखाएंगे। फ़र्नीचर भी मैंने चेंज हम लोगों ने थोड़ा करना है, कर्टन्स वगैरह लगवाने हैं, तो इंशाल्लाह नेक्स्ट व्लॉग्स में मैं आप लोगों को ज़रूर बताऊंगी। तो बड़ी हिम्मत है उन लोगों की, उन व्लॉगर्स की जो डेली व्लॉग्स लगाते हैं। मेरे लिए तो बहुत ही मुश्किल, मेरे पास तो दो बंदे आ जाएं मेरा तो व्लॉग ही मिस हो जाता है। तो खैर यहाँ पर मैं बना रही हूँ shami kabab और मेरा बेटा आपको थोड़ी सी देर के लिए टू मिनट्स के लिए एंटरटेन करेगा, तो उसकी बातें सुने, बड़ी प्यारी बातें करेगा और आप जो है ना वाकई में खुश होंगे। तो अब मैं shami kabab बनाती हूँ और आप सुनें।
दिखाऊं मैं आपकी शक्ल?
नहीं
हाँ।
नहीं करो।
क्यों हम आपको डिलीट कर देंगे वो वीडियो?
नहीं
क्यों आप अपनी शक्ल नहीं दिखाती?
बेटा अच्छी बात नहीं होती है, दिखानी है सबको।
हमारी भी आप क्यों दिखाती हैं?
आप तो छोटे बच्चे हो।
बच्चों की शक्ल जरूरी आपने दिखानी है। बच्चों का कुछ होता है या नहीं होता? घड़ी टाइम पाँच बज के तेरह। आपका और पाकिस्तान का भी टाइम। अभी मैं आपको दिखाता हूँ वॉच का। वॉच के फीचर्स आपको देखने को मिलेंगे। पहले है ये स्मार्ट वॉच, ये है पंद्रह सौ की है, है ना? पंद्रह सौ की है। इसका बैंड भी आपको उतार के दिखाता हूँ। ये भी दो मैंने पढ़ा वीडियो के। ये इधर से ऐसी है, इसका बैंड भी अच्छा है।
चलो बहुत अच्छी है।
इसके बैंड बहुत नरम है, सॉफ्ट है और आपको इसके अंदर ही डालना होता है, फिर होगा। और आपको ऐसे कुछ बटन नहीं दबाना पड़ेगा, बस आप इसे दबाएं ऑन।
चलो बस।
फाइव ट्वेंटी बस और भी तो फीचर्स हैं। और एक ये भी है, आप रेस लगा रहे हो और सेकंड्स का भी पता चल जाएगा। सेकंड, और इसमें आप लोग कह रहे होंगे कोई डेट भी।
आई होप कि आपने इंजॉय किया होगा और आई होप कि आपको मेरा आज का व्लॉग बहुत अच्छा लगा होगा। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में और मेरी कोशिश है कि मैं डेली के डेली व्लॉग्स लगाऊं ताकि जो है ना आप लोगों के साथ इन टच रहूं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में नई बातों नए कामों के साथ। टेक केयर ऑफ योरसेल्फ। अल्लाह हाफिज़।